हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अवली शर्मा स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel biology with Apaar में। आज हम टॉपिक यूग्लीना पढ़ेंगे। आइए दोस्तों, यूग्लीना को ध्यान से पढ़ते हैं। यूग्लीना का वर्गीकरण जो है, इसमें जगत प्रोटिस्टा, संघ प्रोटोजोआ में आता है, उपसंघ सार्कोमस्टिगोफोरा, वर्ग मस्टिगोफोरा, उपवर्ग फाइटोमस्टिगोफोरा, गण यूग्लेनिडा, वंश यूग्लीना और जाति विरिडिस। यह पादप एवं जंतुओं के मध्य की संयोजक कड़ी मानी जाती है दोस्तों। इस जीव को पादप जंतु भी कहते हैं। यह एक स्वतंत्र रूप से तैरने वाला जीव है। यह स्वच्छ जलीय कशाभिक जीव है। इसमें दो प्रकार की गति होती है। इसमें कितने प्रकार की गति होती है दोस्तों? दो प्रकार की। एक प्रकार की जो गति है उसे बोलते हैं यूग्लिनाइड गति या रिगलिंग गति, और दूसरी प्रकार की गति को बोलते हैं कशाभिक गति। रिगलिंग गति जो होती है, यह गति शरीर के संकुचन तथा शिथिलन के द्वारा उत्पन्न होती है, और दूसरी गति, यह गति सिटकोनीमेटिक प्रकार के काशाब के द्वारा होती है। आगे देखते हैं दोस्तों, इसको हरा प्रोटोजोआ भी कहा जाता है क्योंकि इसमें क्लोरोफिल हरित लवक पाया जाता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं? हरा प्रोटोजोआ। शरीर पर पेलिकल से आवृत, यानी पेलिकल होता है, आवरण होता है। अग्रशिरे पर एक छोटा कोशिका मुख साइटोफेरिक्स पाया जाता है। इसमें संग्रहित संग्रहित भोजन पैरामाइलोन के रूप में रहता है और इसमें लैंगिक जनन का अभाव होता है दोस्तों। अब पादप के समान लक्षण देख लेते हैं और जंतु के समान लक्षण इसके देख लेते हैं। पादप के समान लक्षण में क्लोरोप्लास्ट की उपस्थिति होती है प्रकाश, और इसमें जंतु के समान लक्षण में प्रकाश की अनुपस्थिति में तरल खाद्य पदार्थों को शरीर की सतह से विसरण द्वारा ग्रहण किया जाता है। और इसमें पादप समान लक्षण में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करके हरित लवक की सहायता से स्वयं भोजन भी बना सकता है। यूग्लीना प्रोटीन पेलिकुल प्रेजेंट होते हैं इसमें, दृक बिंदु तथा पराग पराग शाभिका प्रेजेंट रहती हैं। कुंचनशील रिक्तिकाएं उपस्थित होती हैं। अनुबंध अनुलंबन द्विविभाजन की भी उपस्थिति होती है दोस्तों इसमें।
ये हमारा यूग्लीना का फिगर है। लैंगिक जनन का इसमें अभाव होता है। ये यूग्लीना विरिडिस है हमारा। ये जो ये है, इसका ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये जो तार के समान पार्ट है, दिखाई दे रहा है दोस्तों आपको ये वाला पार्ट। और ये जो ये वाला पार्ट है, ये कोशामुख होता है इसका। ये होता है इसमें पराकाशाभिकीय काय, ये बड़ी संकुचनशील धानी होती है, ये लघु कशाभिका होती है, ये कोशिका ग्रसनी पुल होते हैं, ये नेत्र बिंदु होते हैं इसके, ये आशीय होता है, ये होता है आधारीय काय, ये इससे गमनीय कशाभिका होती है, ये गमनीय कशाभिका है जो मैं पहले दिखा रही थी, इसके कारण ये गमन करता है। ये जो ये केंद्रकीय झिल्ली होती है, ये केंद्रक वाला आवरण है, केंद्रक द्रव्य होता है और इसमें अंतरकाय होता है। इसको टोटल को ये केंद्रक का पार्ट होता है, इस पार्ट को अंतःप्रद्रव्य कहते हैं। ये जो ये वाला पार्ट है इसका बाहर ये इस तरह की सतह जो है मायोनीम कहलाती है, ये पैरामाइलम कहलाती है, ये बहिःप्रद्रव्य कहलाता है और इसको पेलिकल बोलते हैं दोस्तों। इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? पेलिकल। और इसके कारण जो सबसे पहले पार्ट दिखाया था, इसके कारण ये क्या करता है, गमनीय गति करता है। कौन? यूग्लीना विरिडिस। इसके बाद समझते हैं दोस्तों यूग्लीना विरिडिस के बारे में। कशाभिकीय जो गति होती है, इसमें हमने दो प्रकार की गति बताई है इसमें, यूग्लीनाइड गति या कशाभिकीय गति। यूग्लीनाइड गति जो होती है शरीर में शरीर में संकुचन तथा शिथिलन के द्वारा उत्पन्न होती है, और जो कशाभिकीय गति है वो सिटकोनेमेटिक प्रकार के कशाभ के द्वारा होती है। इनका शरीर जो होता है, जो यूग्लीना होता है, यूग्लीना का शरीर में जब कशाभिकीय गति होती है वो पेलिकल के आवृत आवरण से शरीर के अग्रशिरे में एक छोटा सा कोशिका मुख साइटोफेरिक्स पाया जाता है। किसमें? यूग्लीना में। इसमें परिणित वर्णक भी पाया जाता है। फिर भी यह जंतुओं में समानता दर्शाता है। इस गति के कारण ये जंतुओं में समानता दिखाता है और प्रकाश की अनुपस्थिति में भी जंतु के समान पोषण ग्रहण कर देता है। ये मिश्रपोषी प्रकार का होता है। संग्रहित जो भोजन करता है, ये कशाभिकीय गति करने के बाद में जो भोजन करता है पैरामाइलोन के रूप में भोजन करता है ये, और दोनों कशाभ एक फूली हुई संरचना पर दूसरे से जुड़ जाते हैं जिसे पैराफ्लेजिरल बॉडी के रूप में कहा जाता है। इसमें एक नारंगी नेत्र भी होता है।
और द्विक बिंदु भी पाया जाता है। तो I hope दोस्तों आपको यूग्लीना के बारे में अच्छी जानकारी लगी होगी आज। I hope ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। मैं आशा करती हूँ अगर आपको टॉपिक समझ में आया तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। Thank you दोस्तों।